जय हिंद दोस्तों। अभी हमारे देश में जिस तरह का माहौल बना हुआ है सोशल मीडिया को लेकर और सोशल मीडिया के वेरियस प्लेटफॉर्म्स को लेकर, चाहे हम Twitter की बात कर लें, फेसबुक की बात कर लें, इंस्टाग्राम की बात कर लें, यहाँ तक कि हम व्हाट्सएप की भी बात कर लें जो कि एक चैटिंग का प्लेटफॉर्म है, तो इन सभी इन सभी चीज़ों के बीच में आप ये देखेंगे कि सोशल मीडिया की ज़िंदगी में अभी ऐसा लगता है जैसे भूचाल टाइप का आया हुआ है। अब ये क्यों आया हुआ है, सबसे पहला कारण तो ये, और इसमें इसका चौधरी कौन बन के बैठा हुआ है भाई, मतलब सोशल मीडिया की जो एप्लीकेशंस हैं इसमें इनका सरदार कौन बन के बैठा हुआ है, दूसरा सवाल ये आता है। अब देखिए, हो तो ये इसलिए रहा है क्योंकि प्राइवेसी के ऊपर सवाल ऐसा नहीं है कि भारत में आज पहली बार उठा है, बस ये है कि दूसरे देशों में ये चीज़ें पहले ही, इन चीज़ों के बारे में बातें पहले ही हो चुकी हैं, भारत में थोड़े समय बाद हो रही हैं। और भारत में इसलिए भी बाद में हो रही हैं क्योंकि भारत को जब मतलब हमारे पश्चिमी देश देखते हैं भारत की तरफ, तो वहाँ पे उनको एक मार्केट तो बहुत अच्छा दिखता है कि भाई हमको हमारी चीज़ यहाँ जाके ज़रूर बेचनी है, लेकिन यहाँ के लीडर्स को वो एक वीक एंटाइटी के रूप में देखते हैं कि भाई ये लोग हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकते। ये एक सोच है वहाँ के लोगों की जो कि हमारे ऊपर उनकी बनी हुई है। अब इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए जब गूगल और फेसबुक के ऊपर आरोप लगे थे अमेरिका में और फिर उनकी बाकायदा तरीके से वहाँ पर खिंचाई भी हुई थी, उसके बाद ये माना जा रहा था कि भाई प्राइवेसी को लेकर अब काफ़ी ज़्यादा चीज़ें सुधर जाएंगी। लेकिन क्या है ना कि डेटा आज की डेट में तेल से भी महंगा हो चुका है, तो इसीलिए डेटा को कोई भी छोड़ना नहीं चाहता। अलग-अलग तरीके से सब यही चाहते हैं कि भाई डेटा के ऊपर हमारा कंट्रोल आ जाए। ऐसे में जब बड़े-बड़े सोशल मीडिया जाइंट्स की हम बात करते हैं तो भाई वो तो पहले ही उस डेटा के बीच में खेल रहे हैं, तो वो उस डेटा को बेचने की बात कैसे नहीं सोचें। सबसे बड़ी बात ये आती है। दूसरी, ट्रंप के साथ जो हुआ था 2016 में, जो उन्होंने चुनाव जीते थे, उन चुनाव को जीतने में जो सोशल मीडिया की एक पावर निकल कर सामने आई थी, किस तरीके से आप सोशल मीडिया की मदद से पूरी की पूरी पब्लिक को आप एक ओपिनियन दे सकते हो या उनकी सोच को कैसे ब्रेन वॉश कर सकते हो, वो हमने देखा था। तो उसके बाद से सोशल मीडिया को लेकर वैसे ही लोगों के अंदर एक चिंता आ चुकी थी कि भाई किस तरीके से लोग इसका मिसयूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद जब ये पता चला कि भाई भारत में कई सारी चीनी एप्लीकेशंस हैं जो कि यहाँ के लोगों का डेटा चाइना भेज रही हैं, क्योंकि डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आप क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, क्या आपकी पसंद है क्या नापसंद है, इन सभी चीज़ों की जानकारी रखने के लिए डेटा का उपयोग किया जाता है। आपने खुद भी देखा होगा कि आप अपने किसी दोस्त से फ़ोन पर बात कर रहे होंगे किसी चीज़ के बारे में, ख़रीदने के बारे में, और कुछ समय के बाद आपको हर एक एप्लीकेशन पे उसी से रिलेटेड समथिंग ऐड आने लगेंगे। ये सब डेटा के मतलब माइनिंग के कारण ही होता है कि क्योंकि आपका डेटा कहीं ना कहीं शेयर किया जा रहा है। अब ये चीज़ें हमारे लिए कोई नई नहीं रह गई, लेकिन जब आप इस डेटा को इस हद तक यूज़ कर सकते हो कि आप सामने वाले की पसंद के हिसाब से उसको ऐड दिखा सकते हो, तो आप ये समझें कि आप किस हद तक लोगों की प्राइवेसी के साथ खिलवाड़ कर सकते हो। कई सारी चीज़ें हैं जो कि इसमें आती है, एक दो चीज़ें नहीं है, मतलब बात करने हम बैठेंगे तो बहुत समय समय लग जाएगा, इसलिए इतनी ज़्यादा डीप में हम जाते नहीं हैं। मुद्दा ये आ जाता है कि भाई भारत में ये अब क्यों ऐसा भूचाल टाइप का आया हुआ है। तो देखिए, भारत में ये भूचाल ऐसा नहीं है कि एकदम से आ गया है, पिछले साल ये आ गया था और फरवरी में इसको लेकर हमारे सरकार ने साफ तौर पर नियम भी बता दिए थे। मतलब उनका कहना ये था कि अगर हम आपसे कोई कंप्लेंट करें तो हम किससे करें, आप तो हमें ये कहते थे भैया अमेरिका में बात करो, तो ऐसा नहीं होगा। आप अगर हमारे देश में आकर धंधा कर रहे हो तो आपको हमारे ही देश में एक अधिकारी भी रखना पड़ेगा जिससे कि हम सीधे तौर पर बात कर सकें। और अगर हम किसी कंटेंट को हटाने की बात करते हैं तो आपको वो कंटेंट भी हटाना पड़ेगा। अब इस बात को लेकर व्हाट्सएप भी लड़ रहा है कि भैया आपको हम ओरिजिन कैसे बता दें, ये तो हम प्राइवेसी के साथ खिलवाड़ करेंगे और ऐसा वैसा। लेकिन कई सारे केसेस में देखा गया है कि किस तरीके से एक व्हाट्सएप का मैसेज भी हमारे देश में कितने बड़ा बड़ा कांड कर देता है। तो ऐसे में हमारे देश में अगर कोई चीज़ की ज़रूरत है तो इस समय है डेटा, मतलब सोशल मीडिया के एक रेगुले-, सोशल मीडिया को एक रेगुलेशन के अंडर लाने की। अगर वो अंदर नहीं आई तो अभी जैसा कि हम ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पर देख रहे हैं कि एक सॉफ्ट पॉर्न जो बांटा जाता है कई सारे ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स के नाम से, तो वो चीज़ धीरे-धीरे बढ़ती ही जाएगी और रेगुलेशन उसके ऊपर कोई लग नहीं पाएगी। ज़्यादातर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने सूचना प्रौद्योगिकी और मीडिया से संबंधित जो भी कोई नियम है उनका पालन करना शुरू कर दिया है। केवल Twitter ने अभी सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देश पर मंत्रालय को पूरी जानकारी नहीं भेजी। दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स नियमों के मुताबिक ज़रूरी नियुक्तियों की जानकारी साझा कर चुके हैं। मंत्रालय सूत्रों के मुताबिक आईटी एक्ट के नए नियम का पालन करते हुए अधिकांश प्रमुख सोशल मीडिया कंपनियों ने भारत में अपने प्रमुख अनुपालन अधिकारी मतलब chief compliance officer, nodal contact person, grievance officer का विवरण इलेक्ट्रॉनिक और आईटी मंत्रालय को दे दिया है। नए नियमों के अनुसार इन महत्वपूर्ण सोशल मीडिया कंपनियों में नामित अधिकारी, कंपनी के कर्मचारी और भारत में निवास करने होने चाहिए। इन अधिकांश सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में Koo, ShareChat, Telegram, LinkedIn, Google, Facebook, WhatsApp और दूसरे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वो शामिल हैं। वहीं Twitter ने सरकार की फटकार के बाद देर रात अपनी फर्म में काम करने वाले वकील की जानकारी साझा की है, जो भारत में उनके नोडल कॉन्टैक्ट पर्सन और शिकायत अधिकारी के तौर पर काम करेगा। लेकिन उन्होंने अपने अनुपालन अधिकारी को लेकर अब तक कोई सूचना मंत्रालय के साथ शेयर नहीं करी है। आपको बता दूं कि Twitter द्वारा आईटी एक्ट के नए नियमों का पालन न करने पर इससे पहले भारत सरकार ने कंपनी को फटकार लगाई थी। Twitter की ओर से जारी बयान में अभिव्यक्ति की आज़ादी का हवाला देकर चिंता जाहिर करने पर सरकार ने कंपनी को कहा था कि भारत में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा करना भारत सरकार की जिम्मेदारी है, ना कि Twitter जैसी निजी कंपनियों की जो कि प्रॉफिट कमाने के लिए भारत में घुसी हैं। मंत्रालय के बयान में कहा गया था कि Twitter को इधर उधर सिर मारना बंद करना चाहिए और भारतीय कानून का शांति से पालन करना चाहिए। कानून बनाना और नीति बनाना संप्रभु राष्ट्र का विशेषाधिकार है और Twitter सिर्फ एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का नाम मात्र है, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। भारत की कानून नीति की रूपरेखा क्या होनी चाहिए ये तय करने में इसका कोई भी अधिकार नहीं है। आपको बता दें कि सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने 25 फरवरी को मध्यस्थ दिशा निर्देश और डिजिटल मीडिया आचार संहिता नियम 2021 के तहत डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के लिए नई गाइडलाइन जारी करी थी। इसे लागू करने की अंतिम तिथि 26 मई है।
अधिकतर प्लेटफॉर्म्स इन दिशा निर्देश का पालन करने में विफल रहे थे, जिसके बाद ऑनलाइन न्यूज़ पब्लिशर्स और ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को पंद्रह दिन का समय देकर गाइडलाइन के अनुपालन का ब्यौरा मांगा गया था। तो इस तरीके से Twitter की जो होशियारी थी वो निकलकर सामने आ गई। भाई देखिए, Twitter क्या है, Twitter बनना चाहता है यहाँ पर सबका बाप कि देखिए मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम एक कमज़ोर देश से डील कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर Twitter के जो कर्ता धर्ता हैं वो शायद इस बात को हल्का सा भूल रहे हैं कि चीज़ें भारत में उतनी ज़्यादा आसान है नहीं जितनी आपको लग रही है। हमारे देश में एक कंपनी खोलना हो तो आपको दस बार सोचना पड़ता है, तो फिर एक Twitter जैसी कंपनी वो सोच रही है कि वो भारत आकर अपनी मनमर्जी से काम कर लेगी। भाई ऐसा तो कहीं से कहीं तक भी मुनासिब है नहीं। और सोशल मीडिया रेगुलेशंस तो वैसे भी हमारे देश में बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुके हैं। क्यों? क्योंकि पिछले कुछ समय में हमने देखा कि किस तरीके से Twitter कुछ लोगों के अकाउंट सिर्फ ये बोल के सस्पेंड कर देता है कि इन्होंने हमारी पॉलिसीज़ को वायलेट किया है। वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि हद से ज़्यादा बोल देते हैं, चाहे वो धमकी के लहजे में हो, चाहे वो धर्म के लहजे में हो, किसी भी लहजे में वो चीज़ें बहुत ज़्यादा, मतलब मैं कहूँगा वायलेंट फैलाने वाली चीज़ें होती हैं, लेकिन उसके बाद भी उनके अकाउंट्स के ऊपर कोई ख़तरा नहीं आता। उनकी अभिव्यक्ति की आज़ादी बिल्कुल ठीक उसी तरीके से ठोस रूप में बनी होती है। लेकिन वहीं जो दूसरे कुछ लोग होते हैं, ऑब्वियसली सर्टेन पॉलिटिकल लीडर्स को सपोर्ट करने वाले लोग, उनकी भी बातें अभिव्यक्ति की आज़ादी के अंदर नहीं आती और उनके अकाउंट्स को लगातार सस्पेंड कर दिया जाता है। अब इन्हीं सभी चीज़ों के मद्देनज़र रखते हुए ये सारे जो नए नियम आए हैं, ये आए हैं इस तरीके से कि भाई अब Twitter जो है अपने हिसाब से लोगों की आवाज़ को नहीं दबा सकता। हाँ, अगर कोई गलत चीज़ डाल रहा है तो ऑब्वियस सी बात है उसको बंद हो ही जाना चाहिए, लेकिन सिर्फ इसीलिए कि भाई आप किसी सर्टेन पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करते हो तो आपका अकाउंट हम सस्पेंड कर देंगे अगर आपने ज़्यादा बोला तो, तो वो चीज़ अब शायद आने वाले भारत में चल नहीं पाएगी। और सोशल मीडिया को भी अब ये समझना पड़ेगा कि उसकी हद क्या है, क्योंकि अगर वो अभी भी अपनी हद नहीं समझती है और इस तरीके से काम करती है जैसे कि वो देश चलाने के लिए ज़िम्मेदार हो, तो उनको समझना पड़ेगा कि ये उनकी ज़िम्मेदारी नहीं है, बल्कि उनकी ज़िम्मेदारी है सिर्फ और सिर्फ शांति से लोगों को प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना जिस पे कि लोग अपनी बात रख सकें, थोड़ा बहुत वो पैसा कमाएं और उसके बाद वहाँ से अलग हट जाए। सोशल मीडिया का रोल इतना ही है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।